तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 16 साल के बाद हमें एक मैसिव वॉल्यूम देखने को मिल रहा है और 6 इयर्स के बाद हमें एक मल्टी ईयर का breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक पर नजर बना कर रखें। हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर हमें लास्ट वीक एक काफ़ी बेहतरीन breakout देखने को मिला है और अगर ये स्टॉक breakout के डायरेक्शन में अगर मूवमेंट को कंटिन्यू करते हैं तो हमें आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं स्टॉक की। पहला स्टॉक है हमारे पास FINEORGANICS का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है वीकली का। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करेंगे और एक सिंपल सा रेजिस्टेंस और you can also say that a simple supply zone. और अभी सिर्फ और सिर्फ आपको इस जोन पर फोकस करना है कि प्राइस किस तरह से बिहेव करता था जब भी प्राइस इस लेवल के पास आता था। आप यहाँ पर देख सकते हैं काइंड ऑफ हमें ब्रेकडाउन देखने को मिला, प्राइस इस लेवल के पास जाता है, डाउन साइड में एक move, again price same level के पास जाता है, एक kind of inverted hammer and down side में एक move, again price same level को टच करता है, एक kind of inverted hammer and down side में एक मूव। बट आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि लास्ट वीक में हमें सेम लेवल का एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है रेजिस्टेंस का breakout. आप यहाँ पर यह भी नोटिस करेंगे कि जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई वीक के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो एक कंसेप्ट आप हमेशा ध्यान में रखना कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 5425 के अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है 5065 रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। अगर बात करेंगे टारगेट की तो हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 5810 का, सेकंड टारगेट है हमारे पास 6210 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 6700 का। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है RANEHOLDIN का और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं हमने इसको लास्ट टाइम डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 950 के आसपास और अभी जो ये ट्रेड कर रहा है अराउंड 1900 के आसपास। तो ऑलमोस्ट आपको 100% का रिटर्न यहाँ पर देखने को मिला होगा। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन और एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखेंगे जिसे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो।
तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि ये जो 1595 का जो लेवल है ये लास्ट टाइम हमें अक्टूबर 2018 में देखने को मिला था एंड ऑलमोस्ट सिक्स ईयर्स के बाद हमें सेम लेवल का एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का breakout. अगर कोई भी breakout अगर एक साल के अगर बाद होता है तो उसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का breakout. आप एक यहाँ पर पैटर्न भी ड्रॉ कर सकते हैं और इसे हम लोग कहते हैं राउंड बॉटम पैटर्न, जिसका हमें breakout होते हुए दिखा है लास्ट वीक में। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है राउंड बॉटम पैटर्न का breakout. आप यहाँ पर यह भी नोटिस करेंगे कि जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस वीक के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 1900 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है one four one five rupees closing basis पर। अगर बात करेंगे टारगेट की तो हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 2175 का, सेकंड टारगेट है 2400 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 2775 का। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है BDL का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग रीजन को फाइंड आउट करेंगे। तो लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था रिवर्सल पर समवेयर अराउंड 850 के आसपास और अभी जो स्टॉक ट्रेड कर रहा है अराउंड 1800 रुपीज़ के आसपास। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न यहाँ पर देखने को मिला होगा। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन, एक सिंपल सा पोल एंड फ्लैग पैटर्न, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखेंगे जिससे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक kind of pole and flag pattern बना रखा था एंड लास्ट वीक में हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है पोल एंड फ्लैग पैटर्न का breakout. अब हम लोग क्या करेंगे, चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कंपनी कब लिस्ट हुई थी और इसका ऑल टाइम हाई क्या था। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं जो कंपनी लिस्ट हुई है समवेयर इन मार्च 2018 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई था वो था समवेयर अराउंड 1685 के आसपास, जिसका हमें लास्ट वीक में एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 1800 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है one five seven five rupees closing basis पर। अगर बात करेंगे टारगेट की तो देखिए जब भी अगर कोई स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड करता है तो उसके पास अप साइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है और स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो ऐसे केसेस में हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के मुंह पर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मेरे पास BDL के हंड्रेड शेयर्स हैं, स्टॉक जो है वो टेन परसेंट का मूव देता है, तो ये पूरी तरह से मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि यहाँ पर मैं फाइव क्वांटिटी बुक करूँ या टेन क्वांटिटी बुक करूँ, और इस पर भी डिपेंड करेगा कि यहाँ पर मैंने अपने कैपिटल का कितना परसेंट डिप्लॉय किया है। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है एमी ऑर्गेनिक्स का और ये रहा इसका चार्ट।
और सबसे पहले रीजन, एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं अराउंड 1360 के आसपास। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि ये जो लेवल था लास्ट टाइम हमें सितंबर 21 में देखने को मिला था एंड लास्ट वीक में हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो ऑलमोस्ट थ्री इयर्स के बाद 1360 के ऊपर हमें क्लोजिंग देखने को मिल रही है। तो इसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का breakout. अगर कोई भी breakout अगर एक साल के अगर बाद होता है तो उसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का breakout. उतना ही नहीं, आप एक यहाँ पर पैटर्न भी ड्रॉ कर सकते हैं और इसे हम लोग कहते हैं डब्ल्यू पैटर्न एंड हमें इसका भी एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है डब्ल्यू पैटर्न का breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 1450 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है थर्टीन हंड्रेड रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। अगर बात करेंगे इसके टारगेट की तो जब ये 1450 का जो लेवल ब्रेक करेगा तो ये अपने ऑलमोस्ट ऑल टाइम हाई को भी ब्रेक कर देगा। तो जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया BDL के केस में कि अगर कोई भी स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड करता है तो उसके पास अप साइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है और स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो वैसे केसेस में हम लोग हर एक फाइव टू टेन परसेंट के मुँह पर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। अब आइए डिस्कस करते हैं इसका लास्ट स्टॉक और ये है CASTROLIND का और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे। तो लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 120 के आसपास, फिर हमने इसको डिस्कस किया अराउंड 170 के आसपास और अभी जो ये ट्रेड करा है अराउंड 260 के आसपास। तो 120 टू 260 मोर देन 100% का रिटर्न आपको यहाँ पर देखने को मिला है। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस पर एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन और अगेन एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन। और आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि जो 227 का जो लेवल है ये लास्ट टाइम हमें अक्टूबर 2016 में देखने को मिला था। ऑलमोस्ट एट इयर्स के बाद हमें इस लेवल का एक breakout होते हुए दिख रहा है और इसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का breakout. तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो पहला रीजन है वो है मल्टी ईयर का breakout. उतना ही नहीं, अगर मैं चार्ट को इस तरह से श्रिंक करता हूं तो आप एक चीज़ काफ़ी अच्छे तरीके से नोटिस कर पाएंगे कि इसका जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है, ऐसा वॉल्यूम हमें कभी भी देखने को नहीं मिला। मतलब जब से ये कंपनी लिस्ट हुई है वैसा वॉल्यूम हमें पिछले 16 साल में हमें देखने को नहीं मिला। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 16 साल के बाद हमें एक मैसिव वॉल्यूम देखने को मिल रहा है और 6 इयर्स के बाद हमें एक मल्टी ईयर का breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक पर नज़र बना कर रखें, आने वाले दिनों में आपको बड़े मूव्स देखने को मिल सकते हैं। But again it is probability not guarantee.
याद रखिएगा स्टॉक मार्केट पूरी तरह से प्रोबेबिलिटी के बेस पर चलता है, ना कि गारंटी के बेस पर। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 265 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या है two twenty five rupees closing basis पर। अगर बात करेंगे टारगेट की तो इसका फर्स्ट टारगेट होगा 272 का, जो कि है इसका ऑल टाइम हाई एंड इसके बाद ये जो स्टॉक है अपने एक नए ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। तो हमेशा इस स्टॉक पर नज़र बना के रखें जो अपने ऑल टाइम हाई के पास ट्रेड कर रहा है, क्योंकि अगर उसे एक नया हाई बनाना है तो उसे प्रीवियस ऑल टाइम हाई को ब्रेक करना होगा। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.